हेलो, मेरा नाम है Chandrahas, study smart में आपका स्वागत है। आप अगर SBI clerk या पीओ मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें जो General Awareness का सेक्शन है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आप करंट अफेयर पढ़ने के बावजूद भी आप जब क्वेश्चन देने जाते हो SBI PO मेंस वगैरह में जब बैठते हो तो क्वेश्चन आपके नहीं हो पाते हैं। और दूसरी बात ये कि आपको क्या पढ़ना चाहिए इस बात का एक अच्छा खासा अंदाज़ा होना चाहिए। आप बहुत सारे ऐसे कचरे वाले जो न्यूज़ होते हैं वो पढ़ के आप जाते हैं जो एग्ज़ाम में पूछा ही नहीं जाता, रेलेवेंट होता ही नहीं है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको इस General Awareness के सेक्शन में क्या-क्या चीज़ों पे स्पेशली फोकस करके पढ़ना है, अपनी तैयारी को करना है, और क्वेश्चंस आपको कैसे अट-, आपको अटेम्प्ट करने हैं या फिर किस तरीके से क्वेश्चंस को प्रिपेयर करना है, कितने डिफरेंट फॉर्मेट में आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, उस पर मैं चर्चा करूंगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फॉर्मेटिंग जो क्वेश्चंस की होती हैं, जिसकी वजह से आते हुए क्वेश्चंस भी नहीं होते हैं बच्चों से, क्योंकि कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मैं अगर शुरुआत करूं General Awareness के सेक्शन की, तो इसका जो नोटिफिकेशन में नाम है general economy and banking awareness, इसका नाम रखा गया है। अब इसी के ऊपर आधारित यहाँ पे तैयारी भी आपको करनी है। तो इसमें टोटल आपके 50 क्वेश्चंस हैं, 50 क्वेश्चंस 60 नंबर के, और इसको करने का समय आपका 45 मिनट्स का है, 45 मिनट का समय है। 50 क्वेश्चंस आपको करने होते हैं। तो सोचिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा रहते हैं, फिर भी क्वेश्चंस हो पाना बड़ा ही मुश्किल होता है। तो अगर हम बात करें कि इसमें आखिर पढ़ना क्या है, सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट तो वही है कि जब आप करंट अफेयर पढ़ रहे हो, रिवाइज कर रहे हो, तो किन बातों पे ध्यान रखना है। और इनमें जो ये लिखा गया है सबका शब्द से ही मैं आपकी शुरुआत करूंगा कि General Awareness का मतलब क्या है, क्या कहता है कि भाई General Awareness में आपको क्या पढ़ना चाहिए। तो देखिए, General Awareness में जो बातें आती हैं वो आपका, आपका चाहे इंडिया से रिलेटेड हो चाहे किसी बाहर के देश से रिलेटेड हो, जो कंट्री स्पेसिफिक न्यूज़ रहती हैं कि भारत ने किसी देश के साथ एमओयू साइन किया हुआ है, ऐसी कोई आपकी जैसे भी बायोडाइवर्सिटी की समिट हो रही है, इस तरह की जो न्यूज़ होती हैं, किसी देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं, कहीं महिला प्रधानमंत्री चुनी गई हैं, कुछ आपके अपॉइंटमेंट्स वगैरह हुए हैं, स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो न्यूज़ होती है, बुक से रिलेटेड जो आपकी न्यूज़ होती है, इनको कहते हैं General Awareness। इसमें आपको फोकस ये रखना है कि जो न्यूज़ आप पढ़ें इस बात का खास तौर पे ध्यान रखें कि वो आपकी एक नेशनल इम्पोर्टेंस की न्यूज़ हो और एक ऐसी न्यूज़ हो जो एक एग्ज़ाम में पूछी जाए और जिसके बारे में आपको पता हो। मान लीजिए कि भारत ने किसी देश के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, किसी काम के लिए, मान लीजिए शिक्षा के क्षेत्र में या फिर आर्थिक गतिविधि के क्षेत्र में या फिर एक्सपोर्ट या इंपोर्ट को बढ़ाने के लिए, तो ऐसी इंपॉर्टेंट न्यूज आप पढ़ सकते हैं इस General Awareness के सेक्शन में। स्पोर्ट्स से रिलेटेड जैसे मैं आपको कहूँ, आने वाले जो आपका एग्ज़ाम है इसमें जैसे आपका फीफा से रिलेटेड जो आपके खबरें हैं आपसे पूछी जा सकती हैं, इसमें कई तरह के आपके न्यूज निकल सकते हैं। इंडिया के कुछ जो आपके मेजर जो स्पोर्ट्स इवेंट्स हुए हैं जिसमें इंडिया के खिलाड़ियों ने अलग-अलग पदक जीते हैं, जैसे भी इंडिया ने टी ट्वेंटी ब्लाइंड वाला जो वर्ल्ड कप हुआ था वो आपका जीता हुआ है। तो इस तरह की न्यूज़ें इसमें आपकी आती हैं General Awareness के सेक्शन में। बहुत स्टेट स्पेसिफिक न्यूज नहीं रहती हैं। स्टेट स्पेसिफिक का मतलब किसी राज्य ने कोई एक स्कीम निकाल दी अपने राज्य के लिए, तो ऐसी न्यूज़ें तभी इंपॉर्टेंट है जब उसका कुछ ज़्यादा महत्व हो। जैसे मैं आपको बताऊं स्टेट स्पेसिफिक न्यूज में जैसे कि आपसे पूछा जाए कि वो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने स्वयं के लिए एक क्लाइमेट चेंज का अपना एक प्रारूप या पूरा एक ढांचा बनाया कि वो क्लाइमेट चेंज के प्रति कैसे लड़ेगा, उसका एक पूरा प्रारूप तैयार किया, तो वह है तमिलनाडु। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज है क्योंकि ऐसा भारत में करने वाला पहला वो राज्य बना है जो कि इंडिया का जो क्लाइमेट चेंज को लड़ने के लिए जो प्लान है वो सब तो है ही, उसने अपना भी प्लान बनाया है। तो ऐसी न्यूज इंपॉर्टेंट है। कोई एक स्पेसिफिक स्कीम निकल गई और इस तरह की तो बहुत सारी स्कीम निकलती हैं, वहाँ पे आप अपना समय वेस्ट करते हैं, वो, वो नहीं करना है आपको। दूसरे पॉइंट पे अगर मैं आपके लिए आऊँ, इकॉनमी अवेयरनेस का मतलब क्या है? इकॉनमी अवेयरनेस को आप फाइनेंशियल अवेयरनेस भी कह सकते हैं। इसमें क्या-क्या पढ़ना है? गवर्नमेंट की जितनी स्कीम्स हैं वो आपको सारी समझनी है। हाल फिलहाल में जो गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है या फिर जिसके ऊपर आप अगर पीआईबी पढ़ते हैं तो जिसके ऊपर सरकार कुछ डेटा दे रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट आपकी होती हैं, ख़ास तौर पे जिससे आर्थिक जो क्षेत्र है वो प्रभावित हो रहा है, वो सारी स्कीम्स आपको पता होनी चाहिए, किसके लिए है, उसकी फुल फॉर्म क्या है, उससे रिलेटेड कुछ नया डेटा आया है तो क्या है। और rbi से रिलेटेड जितनी भी आपकी न्यूज आई हुई हैं, मतलब rbi ने डिफरेंट डिफरेंट जो सर्कुलर्स निकाले होंगे, अलग-अलग बैंकों के लिए कुछ करा होगा, किसी को पनिशमेंट लगा दी होगी, या फिर कुछ नए सर्कुलर्स निकाले होंगे, कुछ नया डेटा निकाला होगा, वो सब कुछ आपको पढ़ के रखना है। सब कुछ मैं कह रहा हूँ तो सब कुछ आपको पढ़ के रखना है। कुछ भी सवाल इसमें से आपका पूछा जा सकता है। मैं आपको एक याद दिला दूं, ऐसा एक पिछले साल सवाल पूछा गया था कि भारत में जो पी एस यूज़ हैं उनमें टोटल जो ब्रांचेज हैं, कित-, बैंक ब्रांचेस कितनी हैं, ये पिछले साल SBI PO का सवाल था। तो ऐसे सवाल जो rbi के जो इस तरह की स्टडी या फाइंडिंग्स होती हैं वहाँ से निकल के आते हैं, तो ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं। ऐसा पूछा जा सकता है कि rbi ने जब आपका इस साल मई से बढ़ाना शुरू किया रेपो रेट, तो अभी तक कितने परसेंट बढ़ा दिया है। तो ये आपसे पूछा ये नहीं जा रहा है कि जो rbi की बाई मंथली जो लेटेस्ट पॉलिसी आई थी उसमें कितना बढ़ा है, कह रहा है कि मई से अगर तुलना करिए तो अभी तक कितना बढ़ा है। तो ऐसे आपको न्यूज़ पढ़नी है rbi से रिलेटेड। और क्या पढ़ना है इसमें, इसमें जितने भी बैंक्स हैं, ख़ास तौर पे बैंक में जो आपके पीएसयू बैंक हैं और उसमें भी एसबीआई से रिलेटेड जो भी आपके न्यूज आ रहे हैं, एसबीआई ने किसी के साथ बैंक इंश्योरेंस किया है या फिर किसी पीएसयू ने कोई एक नया ऐप लॉन्च किया है किसी खास स्पेशल पर्पस के लिए, तो ये सारी न्यूज़ आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ये आप वहाँ से आपके क्वेश्चंस निकल के आते हैं इकॉनमी अवेयरनेस में। तो आपको इकॉनमी अवेयरनेस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो स्कीम्स होती हैं, जो योजनाएँ भारत सरकार लेके आ रही है, rbi से रिलेटेड जितनी भी आपकी न्यूज़ आ रही है, बैंक से रिलेटेड जितनी भी आपकी न्यूज़ आ रही है, वो सारी आपको इकॉनमी अवेयरनेस में कवर करनी है। इसमें जो छोटे मोटे चीज़ें होते हैं वो कवर नहीं करना है। जैसे मैं आपको कहूँ कि आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि ये वाली एफडी स्कीम किसने निकाली है, कि 555 दिन वाली किसने निकाली, इस तरह की न्यूज़ नहीं आती हैं। आपसे जो स्टैंडर्ड क्वेश्चंस हैं वही पूछे जाते हैं और हर एक जो आपका एमओयू बैंक करता है वो नहीं पूछा जाता है कि अगर मान लीजिए एचडीएफसी बैंक ने किसी के साथ बैंक इंश्योरेंस किया तो भी पूछा जाएगा, नहीं पूछा जाएगा। एसबीआई की अगर आप तैयारी करें तो एसबीआई ने अगर किया है तो वो आपका पूछा जाएगा, है ना, तो वो आपको पढ़ना होगा। जो तीसरा इसका सेक्शन है वो है बैंकिंग अवेयरनेस का। बैंकिंग अवेयरनेस में आप सबको पता है क्या पूछा जाता है। बैंकिंग अवेयरनेस में एक तो आपका स्ट्रक्चर होता है rbi का। rbi से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन हैं, rbi संस्था से लेकर के मॉनेटरी पॉलिसी से लेकर के मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, इन्फ्लेशन का टारगेट, सब कुछ आपका rbi से रिलेटेड पूछा जाता है। रेपो रेट क्या है और वो सारी चीज़ें आपके rbi के जो टूल्स हैं वो सारी चीज़ें। जो दूसरा आपसे पूछा जाता है rbi के अलावा जितने भी आपके शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक हैं, स्मॉल फाइनेंस बैंक हैं, इनसे जो रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, मतलब ये जितने बैंक्स आपके हैं इनसे रिलेटेड आरआरबी से लेकर के जो क्वेश्चंस होते हैं कि आपसे किसी का पूछा जा सकता है कि इसकी ऑथराइज कैपिटल कितनी है, इस बैंक के लिए कितनी अब हो चुकी है, एमपीसी में कितने मेंबर्स हैं, वर्तमान समय में कौन हेड है उसका, ऐसे करके आपके जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके बैंकिंग अवेयरनेस में पूछे जाते हैं। तो पिछले साल आपका क्वेश्चन पूछा गया था बैंक, ऐसे तो कई सारे क्वेश्चंस रहते हैं कि भाई rbi का जो इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन बनाया गया स्कीम है तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, कहाँ पे लोकेटेड है, चंडीगढ़ में है, तो वो ऐसा सवाल आपसे निकल के आता है। तो बैंकिंग अवेयरनेस में आपको बैंकिंग अवेयरनेस वाली सारी चीज़ें पढ़ के जानी रहती हैं। वहाँ से आपसे कुछ भी छोटा मोटा सवाल आपसे पूछा जाता है, 3 से 4 सवाल आपके तो डायरेक्ट ही पूछे जाते हैं और कई बार ज़्यादा हो जाते हैं। अब यहाँ पे बैंकिंग अवेयरनेस में भी आपके जो सवाल निकलते हैं कई बार डिटेल में आपके एग्जाम में सवाल निकलते हैं, सीधा-सीधा सवाल नहीं निकलता है। जैसे अभी rbi के एक वर्किंग, इंटरनल वर्किंग कमेटी की बैठक हुई थी तो उसमें कई सारे पॉइंट्स बताए गए थे कि ऐसा ऐसा चेंज rbi को करना चाहिए, जिसमें बहुत सारे ऐसे जो बैंक इस्टेब्लिश करने के जो नियम हैं उनको बदला गया है। तो वहाँ से सवाल आ सकता है कि इनमें से कौन सा सही है।
और इसी इकोनॉमिक अवेयरनेस में जो आपके बैंक्स के अपॉइंटमेंट्स होते हैं या फिर General Awareness में ही कह लीजिए जो अपॉइंटमेंट्स होते हैं, आप जो हेड होते हैं अलग-अलग कंपनीज़ के सीईओज जो होते हैं वो आपको पढ़ने रहते हैं। लेकिन इसमें आपको छोटे-मोटे अपॉइंटमेंट्स नहीं पढ़ने रहते हैं कि किसी बैंक का कोई मान लीजिए मैनेजर बदल गया, जीएम बदल गया तो वो भी कवर हो जाता है, वो नहीं पढ़ना रहता है। मेन मेन चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, वो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना। तो ये आपका जो चाहता है एग्जामिनर कि आप क्या-क्या पढ़ें, इसमें आप बहुत सारी आलतू फालतू की न्यूज़ पढ़ते हैं, वो आप छोड़ करके चलो, कभी नहीं एग्जाम में आता। आपको भले ही लग रहा है बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं पूछा जाएगा। तो ये आपको पढ़ना है, जो कवर करना है, इन पॉइंट्स को आपको कवर करना होगा। बैंकिंग अवेयरनेस तो अपने आप में पूरा एक बहुत बड़ा आपका टॉपिक होता है जिसमें बहुत सारी चीज़ें आपकी आती हैं, कई तरह के स्कीम्स हैं। इकोनॉमिक अवेयरनेस और General Awareness आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब अगर मैं आपको फॉर्मेट दिखाऊं किस तरह से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, तो पहला जो फॉर्मेट होता है वो होता है स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस का। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन जैसे आपके सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जाए, जैसे पूछ लें कि who is, who is head of IMF, तो आपको पता होना चाहिए, सीधा सीधा सवाल है। जैसे एग्जांपल के तौर पे government of India has accorded in principle approval for setting up how many greenfield airport, तो ये सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, कितने ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट भारत सरकार बनाने जा रही है, इसके लिए इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया है। तो इसका सही जवाब है 21 ऐसे एयरपोर्ट बन रहे हैं, तो ऐसे आपको टिक मारना है, आगे बढ़ जाना है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, लेकिन आप उम्मीद करते हैं कि आपसे ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जो कि होता नहीं है। अब इसका दूसरा टाइप देखिए, दूसरे जो टाइप होते हैं उनको कहते हैं फिलर बेस्ड क्वेश्चंस। इसमें क्या रहता है कि आपको एक पैराग्राफ सा दे देता है क्वेश्चन का, या कोई भी करंट अफेयर का टॉपिक रहता है उसका पैराग्राफ सा दे देगा और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स को वो आपका मिस आउट करेगा या फिर उनको ब्लैंक कर देगा। वो आपको सही क्रम में चुनना रहता है कि इनमें क्या जो पहला ब्लैंक है उसमें क्या भरा जाएगा, दूसरा ब्लैंक जो है उसमें क्या भरा जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखाऊं कि Olympic silver medalist Mirabai Chanu makes light of wrist issue to win silver at world weightlifting held in dash in the women's dash category. अब आपसे पूछा, सब कुछ बता दिया गया कि इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, मीराबाई चानू ने जीता है, वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग जो चैंपियनशिप हुई थी वहां पे जीता है। पूछ लिया गया कि कहाँ पे हेल्ड हुई थी, ये पहला ब्लैंक। दूसरा, कौन सी कैटेगरी से ये खेली थी, ये दूसरा ब्लैंक। इन दोनों ब्लैंक में दोनों सही जवाब आपको भरने हैं, तो ये आपको निकालना पड़ेगा। तो ये होता है फिलर बेस्ड क्वेश्चन। इसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्योंकि इसमें जो सवाल पूछे जाते हैं इसकी एक खास खासियत ये है, जैसे सवाल को ही देखिए कि इसमें जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वो आपके जो आप पढ़े रहोगे वो सारी इन्फॉर्मेशन इसमें भर देता है। जैसे आप सोचो कि मीराबाई चानू ने जीता है तो ये इंपॉर्टेंट है, सिल्वर जीता है ये इंपॉर्टेंट है, ये सब कुछ दे देगा क्वेश्चन में। जो आप सोचे नहीं रहोगे उसको मिस कर देगा ये, और वो आप हो सकता है पढ़ते हुए ध्यान ना दिए हो, या फिर आप जिस भी टीचर से पढ़े उसने ध्यान ना दिलाया हो, या कई बार होता है कि जब ज़्यादा आपके सामने एक्सप्लेनेशन होता है तो आपका ध्यान हट भी जाता है। जैसे इसका सही जवाब क्या है, बी।
बोगोटा में हुआ था, कोलंबिया की राजधानी। 49 कैटेगरी में ये खेलती हैं। तो ये इसका सही जवाब था। पता होगा, फटाक से आंसर करोगे, आगे बढ़ोगे। अच्छा, इसका तीसरा टाइप भी है। तीसरा टाइप क्वेश्चन का जो सबसे खतरनाक होता है, जिसको कहते हैं स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन। अब स्टेटमेंट बेस्ड में एक पिछले साल आपका मैच द फॉलोइंग करके भी क्वेश्चन आया था। मैच द फॉलोइंग वही खाना मिलाने के लिए, जिसमें आपके पर्सन्स के नाम दिए गए थे, वो कौन से कम मतलब ऑर्गेनाइजेशन के हेड्स हैं, वो दूसरे कॉलम में था, आपको सही मिलाना था ये पर्सन कौन से ऑर्गेनाइजेशन का हेड है, ऐसा करके। तो ऐसे मैच द फॉलोइंग वाला भी आता है। और ये आपका स्टेटमेंट, स्टेटमेंट बेस्ड का मतलब देखिए, जिसको कहा जाता है कि जैसे आपके यूपीएससी के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, कुछ वो फॉर्मेट आपका फॉलो किया जाता है यहाँ पे, जो सबसे ज़्यादा कठिन होता है आपके General Awareness के सेक्शन में। क्वेश्चन नहीं कठिन होता, क्वेश्चन का आंसर करना कठिन होता है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर दिखाऊं, लिखा है कृषि उड़ान स्कीम 2.0 इज फॉर, कि ये जो स्कीम है किसके लिए है, सिर्फ ये सवाल है। तो आपको ऑप्शन दिया गया north east, hilly areas of the country, tribal areas of the country. तो ये आपको तीन दिए गए हैं। अब आपको आंसर नीचे में से निकालना है। ए बी सी डी दिया कि only one, only two and three, only one and three, all one two and three, या फिर नन ऑफ दीज। हो सकता है कि वो ओनली थ्री के लिए हो तो नन ऑफ दीज पे टिक करना पड़ेगा। ऐसे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा समय ले जाते हैं। और अगर आपने करंट अफेयर पढ़ते हुए बहुत ही लापरवाही से पढ़ा है, जिसको कहा जाता है कि मान लीजिए आपने मेंस का एग्जाम दिया, प्रीलिम्स के बाद पढ़ना शुरू किया, उसके बाद आप जब पढ़ते हो करंट अफेयर तो आप ध्यान इस चीज़ पे रखते हो कि जहाँ से आप करंट अफेयर पढ़ रहे हो उसने जैसा करंट अफेयर के क्वेश्चन बना आप वही याद रखते हो। कि जैसे मैंने पिछला क्वेश्चन बताया कि अच्छा मीराबाई चानू, तो आपको 49 और बोगोटा ही याद रहेगा, फिर वो सिल्वर जीता वो याद नहीं रहेगा। तो अगर आप ऐसे पढ़ रहे हो तो यहाँ पे आप कंफ्यूज होते हो। तो ऐसे आपको अगर पता है कि कृषि उड़ान स्कीम किस लिए है तब तो आप बता पाओगे कि इसका सही जवाब क्या है, डी, कि ये ऊपर के जो तीनों हैं स्पेशली इनके लिए चलाई गई कि नॉर्थ ईस्ट के जो एरियाज हैं, हिली एरियाज जो हैं और जो ट्राइबल रीजन्स हैं, इनके लिए चलाई गई। तो इसको तीनों जो आंसर है वो आपका सही है। लेकिन नहीं पता होगा तो आपको अगर कुछ क्षणिक याद होगा कि सर नॉर्थ ईस्ट याद था, नॉर्थ ईस्ट के लिए चलाया गया था, तो आप केवल एक को टिक मार करके चले आओगे और ये हो जाएगी आपके लिए गलती, है ना। तो ऐसे आपके तीन फॉर्मेट के क्वेश्चन आपके एसबीआई के एग्जाम में देखने को मिलते हैं। फॉर्मेट की प्रैक्टिस नहीं करनी है, फॉर्मेट इसलिए बताया जा रहा है ताकि आप जब करंट अफेयर पढ़ो तो जानकारी का लेवल आपका कैसा होना चाहिए इस बात पे आपको ध्यान जाए। जानकारी का लेवल एलिमेंट्री लेवल का ऐसा ना हो कि बस जो हु हाउ से क्वेश्चन बना है बस वही रट लिया है, उसके बीच का कुछ भी याद नहीं है ना, तो वो आप फंस जाओगे उसमें, है ना। और जैसा आप सब लोगों को पता होगा कि हमारा study smart का जो करंट अफेयर का कोर्स है वो भी लॉन्च हो चुका है। 99 रुपीज़ पर मंथ इसकी प्राइस है।
और जिसमें मैं आपको एडवांस लेवल पे इसी तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाता हूं, जिससे आप समझ पाओ कि जब आप करंट अफेयर पढ़ने जा रहे हो तो आप कचरा पढ़ के नहीं जा रहे हो, आप इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ के जा रहे हो जो एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं और जिस लेवल से क्वेश्चंस आपके बनते हैं वो आप तैयार रहो। तो आप अगर चाहते हैं अपने एग्ज़ाम्स के लिए करंट अफेयर को समझना, पढ़ना, तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और आप अपनी प्रिपरेशन को अगले लेवल तक पहुंचा सकते हैं। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा इस तरह की इंपॉर्टेंट गाइडेंस रिलेटेड इन्फॉर्मेशंस के लिए। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय।